भारत में आने वाली सभी नौकरियों की जानकारी और उनकी तैयारी आपको इस चैनल के माध्यम से कराई जाएगी। इसके लिए आप गवर्नमेंट नौकरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको जानकारी मिले सबसे पहले।
Hello friends, welcome to all. तो फ्रेंड्स आज है 31 अगस्त। तो आज हम 31 अगस्त के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर होंगे वो सब इस वीडियो में कवर करेंगे। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो वो आप हमारे telegram channel से ले सकते हैं। हमारे telegram channel का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप अपने टेलीग्राम एप्लीकेशन पर एट द रेट गवर्नमेंट नौकरी लिखकर सर्च करेंगे तब भी हमारा चैनल आ जाएगा और वहां से आप इसकी पीडीएफ ले सकते हैं। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कल जब हमने 30 अगस्त के current affairs पढ़े थे तब लास्ट में दो क्वेश्चन आपको टेस्ट के लिए दिए गए थे, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना था। तो सबसे पहले हम वो डिस्कस करेंगे, उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे 31 अगस्त के current affairs. देखिए, जिसमें से सबसे पहला क्वेश्चन था आपका, एसोचैम का महासचिव किसे नियुक्त किया गया है? तो देखिए, एसोचैम के जो महासचिव हैं वो यू के वर्मा हैं। एसोचैम के महासचिव यू के वर्मा नियुक्त किए गए हैं। और साथ ही में आपको एसोचैम का पूरा नाम बताना था, यानी कि एसोचैम की फुल फॉर्म क्या है। तो एसोचैम का फुल फॉर्म है the associated chamber of commerce and industry of India. और इसके बाद देखिए जो दूसरा क्वेश्चन था जो कि आपके टेस्ट के लिए था, डिजिटल ट्रांजैक्शन के मामले में कौन सा सरकारी बैंक देश के सभी बैंकों से आगे निकल गया है? तो उस बैंक का नाम था पीएनबी, यानी कि पंजाब नेशनल बैंक, जो कि डिजिटल ट्रांजैक्शन के मामले में देश के सभी सरकारी बैंकों से सबसे आगे है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर था ए ऑप्शन। और इन दोनों क्वेश्चंस के आंसर सभी स्टूडेंट ने सही दिए थे। और अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं 31 अगस्त के current affairs. और वीडियो पूरा देखिएगा क्योंकि आज भी लास्ट में दो क्वेश्चन आपको टेस्ट के लिए दिए जाएंगे, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का सबसे पहला क्वेश्चन है, एससीओ शांति मिशन 2018 का पांचवां संस्करण कहाँ समाप्त हुआ? तो देखिए, एससीओ शांति मिशन 2018 का जो पांचवां संस्करण है वो चेबरकुल में समाप्त हुआ है। चेबरकुल कहाँ है? रूस के अंदर। रूस के अंदर चेबरकुल में एससीओ शांति मिशन 2018 का पांचवां संस्करण समाप्त हुआ है। और एससीओ का पूरा नाम आपको पता होना चाहिए। एससीओ का पूरा नाम है शंघाई सहयोग संगठन। और ये जो एससीओ शांति मिशन 2018 का पांचवां संस्करण है वो किसके नेतृत्व में समाप्त हुआ ये भी आपको पता होना चाहिए। तो ये लेफ्टिनेंट जनरल सतीश दुआ के नेतृत्व में समाप्त हुआ है। और इस अभ्यास में पाकिस्तान और भारतीय प्रतिनिधियों ने पहली बार भाग लिया था। अब इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट बातें एससीओ के बारे में जान लेते हैं। एससीओ का जो हेडक्वार्टर है वो बीजिंग में है, चाइना के अंदर बीजिंग में। और इसकी जो स्थापना है वो 26 अप्रैल 1996 में हुई थी। तो देखिए एससीओ के जो फाउंडर हैं उन देशों का नाम है Russia, China, Kazakhstan, Uzbekistan, Kyrgyzstan और तजाकिस्तान। तो इतनी इंपॉर्टेंट बातें आपको पता होनी चाहिए एससीओ के बारे में और इस करंट अफेयर के बारे में। अगला क्वेश्चन है, बर्कशायर हैथवे ने भारत की किस कंपनी में 2500 करोड़ रुपए का निवेश किया है? तो बर्कशायर हैथवे ने भारत की पेटीएम कंपनी में 2500 करोड़ रुपए का निवेश किया है। देखिए बर्कशायर हैथवे एक कंपनी है, इसके जो मालिक है उनका नाम है वॉरेन बफेट। उन्होंने भारत की पेटीएम कंपनी में 2500 करोड़ रुपए का निवेश किया है, जिससे क्या होगा कि जो बर्कशायर हैथवे है उसे पेटीएम में तीन से चार प्रतिशत हिस्सेदारी खरीद मिल सकती है। अब इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट बातें पेटीएम कंपनी के बारे में जानेंगे, उसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट बातें बर्कशायर हैथवे के बारे में जानेंगे। सबसे पहले देखिए बर्कशायर हैथवे के बारे में, इसका जो हेडक्वार्टर है वो ओमाहा में है, यूएस के अंदर ओमाहा में। और इसकी जो स्थापना है वो 1839 में हुई थी और इसके जो फाउंडर हैं उनका नाम है ओलिवर चेज। और बर्कशायर हैथवे के जो सीईओ हैं उनका नाम है वारेन बुफेट। अब इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट बातें पेटीएम के बारे में जान लेते हैं। पेटीएम कंपनी की स्थापना 2010 में हुई थी और इसके जो हेडक्वार्टर है वो नोएडा में है, यूपी के अंदर नोएडा में। और इसके जो फाउंडर और सीईओ हैं उनका नाम है Vijay Shekhar Sharma. Next current affair है, भारतीय ऊर्जा प्रणाली के लिए मौसम सूचना पोर्टल पर एक पुस्तक किसने जारी की है? तो भारतीय ऊर्जा प्रणाली के लिए मौसम सूचना पोर्टल पर एक जो पुस्तक है वो आर के सिंह ने जारी की है। और देखिए आर के सिंह कौन है? तो आर के शर्मा केंद्रीय ऊर्जा और नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा राज्य मंत्री हैं। और देखिए इस पुस्तक का उपयोग ऊर्जा के सभी क्षेत्रों में मौसम पोर्टल के उन्नत उपयोगों की सुविधा प्रदान करने के लिए power system operation corporation limited ने आईएमडी के सहयोग से किया है। नेक्स्ट करंट अफेयर है, निम्नलिखित में से किस भारतीय खिलाड़ी ने एशियाई खेलों में हेप्टाथलॉन में स्वर्ण पदक जीता है? तो उनका नाम है स्वप्ना वर्मन, जिन्होंने एशियाई खेल 2018 के 18वें संस्करण में हेप्टाथलॉन में स्वर्ण पदक जीता है। और इनकी उम्र सिर्फ 21 वर्ष की है। और इन्होंने महिलाओं के हेप्टाथलॉन में दो दिन तक चली सात स्पर्धाओं में 6026 अंक बनाए हैं। और इस खेल में चीन की क्विगलिंग वांग ने रजत पदक जीता है और इन्होंने 5954 रन बनाए हैं। और इसी गेम में जापान की यूकी यामासाकी ने कांस्य पदक जीता है और इन्होंने 5873 रन बनाए हैं। और इस गेम में भारत की पूर्णिमा हेम्ब्राम चौथे स्थान पर हैं। और इस गेम में स्वर्ण पदक जीतने वाली स्वप्ना बर्मन पहली भारतीय महिला बन गई हैं। और इसी दौरान इन्होंने ऊंची कूद और भाला फेंक और इसी के साथ साथ गोला फेंक और लंबी कूद में दूसरा स्थान हासिल किया है। अगला करंट अफेयर है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस देश के दो दिवसीय दौरे पर हैं? तो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नेपाल देश की दो दिवसीय दौरे पर हैं। और ये देखिए, नेपाल इसलिए गए हैं ताकि ये जो चौथा बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन हो रहा है उसमें भाग ले सकें। और बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बिम्स्टेक के सभी नेताओं के साथ बातचीत करेंगे और इसी के साथ साथ व्यापार में वृद्धि करने के लिए और क्षेत्रीय सहयोग में समृद्ध करने के लिए भी बातचीत करेंगे। अब इसके बाद देखिए हम कुछ इंपॉर्टेंट बातें बिम्स्टेक के बारे में जान लेते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट बातें नेपाल के बारे में भी जान लेते हैं। सबसे पहले देखिए आपको बिम्स्टेक का पूरा नाम पता होना चाहिए। तो बिम्स्टेक की फुल फॉर्म है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. और इसके बाद देखिए बिम्स्टेक की जो स्थापना है वो 6 जून 1997 में, और वर्तमान में जो बिम्स्टेक के अध्यक्ष हैं वो नेपाल है। नेपाल की कैपिटल है काठमांडू और नेपाल की करेंसी है नेपालीज रुपी। और नेपाल के जो प्रेजेंट में प्राइम मिनिस्टर हैं उनका नाम है खड़गा प्रसाद ओली। और जो नेपाल के प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है विद्या देवी भंडारी। सो ये इंपॉर्टेंट बातें थी नेपाल के बारे में। अगला करंट अफेयर है आज का हमारा, पर्यटन के क्षेत्र में सहयोग को मजबूत करने के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो पर्यटन के क्षेत्र में सहयोग को मजबूत करने के लिए भारत ने बुल्गारिया के साथ समझौता ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किए हैं। और देखिए इस समझौता ज्ञापन का जो मुख्य उद्देश्य है वो पर्यटन, विनिमय जानकारी और पर्यटन आदि से संबंधित जितना भी डाटा है उसके सहयोग को बढ़ाना है। और जो बुल्गारिया है वो भारत के लिए एक संभावित पर्यटन बाजार है। और देखिए 2017 में बुल्गारिया से करीब 5288 पर्यटक भारत आए थे। अब इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट बातें बुल्गारिया के बारे में जान लेते हैं। बुल्गारिया की कैपिटल है सोफिया और बुल्गारिया की करेंसी है बुल्गारियन लीव। और बुल्गारिया के जो प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है रुमेन रेडेव। तो इतनी इंपॉर्टेंट बातें आपको पता होनी चाहिए बुल्गारिया के बारे में।
अगला करंट अफेयर है, प्रफुल्ल बिदवई मेमोरियल अवार्ड 2018 किसे प्रदान किया गया? तो प्रफुल्ल बिदवई मेमोरियल अवार्ड 2018 उल्का महाजन को प्रदान किया गया है। और देखिए जो उल्का महाजन है वो सर्वहारा जन आंदोलन की सह संस्थापक हैं। और देखिए इन्हें ये अवार्ड सामाजिक कार्यकर्ता मेधा पाटकर द्वारा दिया गया है। और इस अवार्ड की जो स्थापना है वो पत्रकार एवं सामाजिक कार्यकर्ता प्रफुल्ल बिदवई की स्मृति में की गई है। और जो प्रफुल्ल बिदवई हैं उनका जो निधन है वो 2015 में एम्स्टर्डम में हुआ था। और इन्होंने कई सारे सामाजिक परिवर्तन भी किए हैं और इन्होंने इसी के साथ साथ न्याय और लैंगिक समानता के लिए भी कार्य किया है। और ये अवार्ड उन संस्थाओं और लोगों को दिया जाता है जिन्होंने इस प्रकार के काम में अपना सहयोग दिया है। अगला करंट अफेयर है, हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने ओ स्मार्ट योजना को मंजूरी दी है। तो आपको ये बताना है कि जो ओ स्मार्ट है इसमें ओ का क्या मतलब है। तो ओ स्मार्ट में जो ओ वर्ड यूज हुआ है उसका मतलब है ओशियन। और इस योजना को मंजूरी 29 अगस्त को दी गई है। और देखिए इस योजना को जो मंजूरी है वो कैबिनेट समिति द्वारा दी गई है। और ऐसा माना जा रहा है कि इस योजना में लगभग 1634 करोड़ रुपए खर्च होंगे। और इसमें महासागरीय विकास के लिए 16 उप परियोजनाएं हैं। और देखिए ओ स्मार्ट योजना के दौरान कई सारे विभिन्न सेक्टर्स को लाभ होगा, जैसे कि मछली पालन, ऑफशोर उद्योग, रक्षा, शिपिंग, बंदरगाहों इत्यादि को लाभ होगा। अगला करंट अफेयर है, एशियाड में पुरुषों की टेनिस टीम ने कौन सा पदक जीता है? तो एशियाड में पुरुषों की टेनिस टीम ने कांस्य पदक जीता है। और एशियाई खेल 2018 में दक्षिण कोरिया से हारने के बाद भारतीय टेनिस टीम को कांस्य पदक हासिल हुआ है। और देखिए एशियाई खेल में टेबल टेनिस में ये भारत का पहला कांस्य पदक है। और इस टीम में कौन-कौन शामिल था वो भी आपको पता होना चाहिए। तो इस टीम में जो मेंबर्स शामिल थे उनका नाम है जी साथियान, अचनत शरत कमल और ए अमल राज, जिन्होंने दक्षिण कोरिया के खिलाफ खेला था और इन्हें 0 और 3 से हार का सामना करना पड़ा। अगला करंट अफेयर है, भारत और एबीडी ने किस राज्य में सिंचाई क्षमता में सुधार के लिए 375 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो भारत सरकार और एबीडी यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक ने सिंचाई क्षमता में सुधार के लिए 375 मिलियन डॉलर का जो समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं वो मध्य प्रदेश में सिंचाई क्षमता में सुधार के लिए किए गए हैं, जिससे क्या होगा, ये परियोजना एक लाख पच्चीस हजार हेक्टेयर नए अत्यधिक कुशल और जलवायु प्रयुक्त सिंचाई नेटवर्क विकसित करेगी।
जिससे मध्य प्रदेश के लगभग आठ लाख से भी अधिक लोगों को लाभ होगा और जिससे क्या होगा कि जो कृषक हैं उनकी आय भी दुगनी हो जाएगी। और देखिए इस क्वेश्चन में आपको ए डी बी का पूरा नाम पता होना चाहिए, तो ए डी बी का पूरा नाम है एशियन डेवलपमेंट बैंक। अब इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट बातें मध्य प्रदेश के बारे में जान लेते हैं। मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल और मध्य प्रदेश के जो प्रेजेंट में चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम है शिवराज सिंह चौहान और जो प्रेजेंट में मध्य प्रदेश के गवर्नर हैं उनका नाम है आनंदीबेन पटेल। और मध्य प्रदेश के अंदर राज्यसभा के सदस्यों की संख्या 11 है और लोकसभा के सदस्यों की संख्या उनतीस है। तो इतनी इंपॉर्टेंट बातें आपको पता होनी चाहिए मध्य प्रदेश के बारे में। अगला करंट अफेयर है, नॉर्वे के जहाज एमबी बेला की मदद किसने की? तो वो देखिए भारतीय नौसेना का एक पोत है, उसका नाम है I N S तेग, जिसने नॉर्वे के जहाज एमबी वेला की मदद की है। और I N S तेग ने अदन की खाड़ी में गश्त के दौरान नॉर्वे के जहाज एमबी वेला की आपातकालीन स्थिति में मदद की है। अब इसके बाद आपको इस क्वेश्चन में नॉर्वे के बारे में पता होना चाहिए। नॉर्वे जो कि यूरोप की एक कंट्री है और इसकी कैपिटल है ओस्लो और नॉर्वे की करेंसी है नॉर्वेजियन क्रोन और नॉर्वे के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनका नाम है एर्ना सुलबर्ग। और देखिए जो I N S तेग है वो 27 नवंबर 2009 में लॉन्च हुआ था। अगला करंट अफेयर है, जिनसन जॉनसन ने कितने मीटर रेस में गोल्ड जीता है? तो जिनसन जॉनसन ने एशियाई खेल 2018 के 18वें संस्करण में 1500 मीटर रेस में गोल्ड जीता है। और इस गेम में ईरान के अमीर मुरादी ने रजत पदक जीता है और बहरीन के मोहम्मद तोलार ने इस गेम में कांस्य पदक जीता है। तो इतनी इंपॉर्टेंट बातें आपको पता होनी चाहिए इस करंट अफेयर के बारे में। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर मैं आपको एशियाई खेलों के बारे में फिर से बता देती हूँ, अगर आपको याद ना हो तो, क्योंकि एशियाई खेलों के बारे में आपको पता होना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आप लोग जानते ही हैं कि एशियाई खेलों को एशियाड के नाम से भी जाना जाता है और एशियाई खेलों का जो आयोजन है वो चार साल बाद किया जाता है और इस खेल में सिर्फ एशिया के जितने भी खिलाड़ी हैं वो शामिल होते हैं। और जब पहली बार एशियाई खेलों का आयोजन है वो दिल्ली में हुआ था, भारत के अंदर दिल्ली में 1951 में, और दूसरी बार एशियाई खेलों का आयोजन भारत के अंदर 1982 में हुआ था। और इस वर्ष जो एशियाई खेल हो रहे हैं उनकी मेजबानी इंडोनेशिया के दो शहर हैं, जकार्ता और प्लैंगबेन कर रहे हैं।
तो इतनी इंपॉर्टेंट बातें आपको पता होनी चाहिए एशियाई खेलों के बारे में। सो फ्रेंड्स, ये थे 31 अगस्त के current affairs. अब इसके बाद कल हम पढ़ेंगे फर्स्ट सितंबर के current affairs. और स्टार्टिंग में जैसा मैंने आपको कहा था कि लास्ट में दो क्वेश्चन आपको टेस्ट के लिए दिए जाएंगे, सबसे पहले हम वो डिस्कस कर लेते हैं। किसने रेनेवल के निर्देशक पद से इस्तीफा दे दिया है? तो इन चारों ऑप्शन में से उनका नाम बताना है जिन्होंने रेनेवल के निर्देशक पद से इस्तीफा दे दिया है। और दूसरा क्वेश्चन है जो कि आपके टेस्ट के लिए है, भारत की पहली पेपरलेस हवाई यात्रा कहाँ शुरू की जाएगी? बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है और बहुत ही ईजी है और अभी जल्द ही हमने इसको डिस्कस किया था। तो आपको बताना है कि भारत की पहली पेपरलेस हवाई यात्रा कहाँ पर शुरू की जाएगी। इन चारों ऑप्शन में से आपको आंसर देना है। तो इन दोनों क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने होंगे। सो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो Please Like कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको आने वाली सभी जॉब्स के अपडेट्स मिलते रहेंगे और साथ ही में आपको उनकी तैयारी भी करवाई जा रही है। और अगर आपका कोई सुजेशन है तो वो भी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.